अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो ये Reading Practice की वीडियो है दोस्तों, हमने यहाँ तक पढ़ाया था, अब फिर से हम यहाँ से करते हैं। अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो यहाँ से यहाँ तक ले लीजिए, ठीक है। उसके बाद इसको आप प्रैक्टिस कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। यह है अलिफ ज़ेर ई और यह है सीन, फुल फॉर्म में है ये सीन, ठीक है। तो हो गया इस सीन वाव पेश, पेश है नहीं लेकिन हमें पढ़ना है क्योंकि हम पढ़ चुके हैं कई मरतबे, इसलिए हमें पता है। इसीलिए आप भी जब कई मरतबे पढ़ लेंगे तो आपको ये पता चल जाएगा कि यहाँ पे क्या लगाना है, ठीक है। तो वाव है तो या या तो यहाँ ज़बर होगा या पेश होगा। सीन वाव ज़बर होगा तो सौ होगा, सीन वाव पेश होगा तो सो होगा, ठीक है। और सीन वाव, सीन पे पेश वाव पे उल्टा पेश समझेंगे तो सू होगा। ये तीन चीज़ें आ सकती हैं, बाकी सीन पे कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। सीन वाव पेश सो, सीन अलिफ ज़बर सा, सो सा, फिर हमज़ा है तो हो गया सोसाए। टी टे है इतना शॉर्ट फॉर्म, और फिर यहाँ से यहाँ तक छोटी है तो हो गया टे छोटी है टी, सोसाइटी। नून और बड़ी ज़ेर ने, आयन है इतना, फिर अलिफ है यहाँ तक, आयन अलिफ ज़बर आ और ये मीम हो गया आम। ये आम कौन सा है? आयन वाला है। एक है अलिफ मद वाला आम, यानी उससे जो एक फल का नाम है। ये आयन अलिफ ज़बर आ और मीम आम, आयन वाला है, है ना, अरबिक वर्ड से लिया गया है आम, आयन वाला, इसका मतलब होता है कॉमन। छोटी है पे ज़ेर है और ये नून है तो हो गया हिन, ठीक है ना। उसके बाद दोस्तों दाल वाव, दाल पे पेश वाव पे पेश तो होगा हिंदू, हिंदू, और ये सीन हिंदुस, ते अलिफ ज़बर ता, हिंदुस्ता, नून जन्नी, ये वाव पेश यो और नून गुन्ना लेंगे तो हो गया हिंदुस्तानियों। काफ और बड़ी ये ज़ेर के, फे ज़बर फ़, लाम अलिफ ज़बर ला, फला, और बड़ी है, ये हो गया फलाह, और ये वाव हो गया फलाह हो। बे और छोटी है ज़बर बह, बे वाव उल्टा पेश बू और दाल बहबूद। यह है काफ और बड़ी ये ज़ेर के, यह है लाम छोटी ये ली, फिर बड़ी ये लिए, काफ ज़बर का, हमज़ा और छोटी ये कई, अलिफ ज़बर अ, छोटी है ज़बर ह और ये मीम, अहम अहम। तो देखिए कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे हे पे ज़बर ना भी लगाएं, हमें करना क्या है, हमें जो है छोटी है और मीम को की आवाज़ को अ से मिला देना है। अलिफ ज़बर अ, तो आप ज़बर मत लगाइए।
है ना, तो भी अहम अहम यानी आवाज़ मिलाते चलना। अगर ज़बर लगाते हैं अहम तो भी एक ही बात है, ठीक है। लेकिन ज़बर लगाने से कुछ लोग ये समझेंगे कि अहम अहम पढ़ेंगे, इसीलिए दोस्तों ज़बर नहीं लगाइए तो बेहतर है। अहम, ठीक है, अहम मतलब इम्पोर्टेंट। अलिफ ज़ेर ई और काफ इक, दाल अलिफ ज़बर दा इक दा, और ये मीम इकदाम। इकदाम बोलते हैं स्टेप्स, यानी कोई कदम उठाना, उसे वो तो कदम उठाने का प्लूरल है इकदाम, ठीक है, या इकदामात। काफ छोटी ये की, फिर बड़ी ये किए, जीम ज़ेर जी और ये नून जिन, मीम बड़ी ये ज़ेर में और नून गुन्ना में, सीन ज़बर स और ये बे सब, सीन और बड़ी ये ज़ेर से, अलिफ ज़बर अ छोटी है और मीम अहम, काफ ज़बर का, दाल ज़बर दा, कदा और ये मीम कदम। देखिए यहाँ तक एक वर्ड ख़त्म हो गया, जैसे यहाँ से यहाँ तक अहम, फिर आया कदम, फिर यहाँ से शुरू होगा अगला वर्ड। ऐन ज़बर अ, लाम छोटी ये ली, अली, गाफ और ले, गाफ ज़बर गा, ले और दो चश्मी अड़ा, अली गढ़। अलिफ ज़ेर ई और ये नून इन, सीन ज़ेर सी, टे छोटी ये टी, इंस्टी, टे ज़ेर टी, ये वाव उल्टा पेश ट्यू और ये टे, इंस्टीट्यूट। गाफ ज़बर ग, जे ज़बर ज़ और ये टे, गजट। काफ अलिफ ज़बर का, जीम अलिफ ज़बर जा, रे छोटी ये री, जारी। काफ ज़ेर की, ये अलिफ ज़बर या, किया। जीम अलिफ ज़बर जा, नून अलिफ ज़बर ना, जाना। ते दो चश्मी है ज़बर थ और अलिफ था, जाना था। अलिफ ज़बर ई और सीन इस, अलिफ ज़बर अ और खे अख, बे अलिफ ज़बर बा अखबा और ये रे अखबार। काफ अलिफ ज़बर का, शीन पेश शू, मीम अलिफ ज़बर मा शुमा और ये रे शुमार। अलिफ पेश ऊ और सीन उस, ज़े ज़बर ज़, मीम अलिफ ज़बर मा ज़मा, नून बड़ी ये ज़ेर ने ज़माने, काफ और बड़ी ये ज़ेर के, बे ज़बर ब और छोटी है बह, ते ज़बर त दो नुक्ते हैं और रे, ते ज़बर त और रे तर, बेहतर। देखिए ज़बर ज़रूर है, लेकिन आपको मैं बता दूं कि ज़बर की आवाज़ एक्सेप्शन है, यानी कि कुछ चीज़ें उससे अलग हो जाती हैं कानून से। कानून मतलब जो कायदा है इसमें, जैसे कि बे और छोटी है, हमने क्या निकाली आवाज़ मुंह से, बह बह, लेकिन ज़बर की वजह से बह पढ़ा जाता है। लेकिन दोस्तों यही चीज़ें हैं समझने वाली। जैसे हमने छोटी है पे ज़बर लगाया तो अहम पढ़ा हमने, अलिफ पे ज़बर लगाया लेकिन अ नहीं पढ़ा, ए पढ़ा, अहम अहम। इसी तरीके से यहाँ भी है, कहाँ क्या, बह, हालांकि बहतरीन है ना, बहतर, अभी इतना बेहतर हुआ, लेकिन देखिए दोस्तों बेज़बर ब और छोटी है बह हो गया है ना, ये चीज़ समझने वाली है। बह त रे और छोटी ए, इस रे को इस छोटी ए से मिला दीजिए, दो नुक्ता है तो री हो गया बेहतरी, और ये नून है तो हो गया बेहतरीन, ठीक है। अलिफ ज़बर अ और खे अख, बे अलिफ ज़बर बा अखबा, रे वाव पेश रो अखबारो, नून गुन्ना लिया तब हो गया अखबारों। मीम बड़ी ज़ेर में और नून गुन्ना में, काफ ज़ेर की, ये अलिफ ज़बर या किया, जीम अलिफ ज़बर जा, नून अलिफ ज़बर ना जाना, ते दो चश्मी है ज़बर थ अलिफ था। तो दोस्तों ये थी आज की कहानी। लास्ट में हमने रवानी से नहीं पढ़ा था, ठीक है ना, तो रवानी से पढ़ देते हैं, ठीक है। तो यहाँ से पढ़ते हैं, बल्कि हम यहाँ से पढ़ते हैं आज, ठीक है दोस्तों, यहाँ से। अप्रैल अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में सर सैयद का तबादला सदरुस्सुदूर की हैसियत से मुरादाबाद हो गया। एक साल बाद बागियों की जायदाद की तफ्तीश के सिलसिले में एक स्पेशल कमीशन बनाया गया, जिसमें सर सैयद अकेले हिंदुस्तानी मेंबर थे। उन्होंने अपने असर रसूख से बहुत से हिंदुस्तानियों को फांसी और ज़ब्ती से बचा लिया। उसके बाद सर सैयद ने असबाब बगावत हिंद लिखी और अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की बगावत के लिए अंग्रेज़ हुक्काम को ज़िम्मेदार ठहराया। जनवरी अठारह सौ छः और चार जनवरी अठारह सौ चौंसठ ईस्वी में उन्होंने गाज़ीपुर में साइंटिफिक सोसाइटी कायम की। उस सोसाइटी का बुनियादी मकसद तर्जुमा के ज़रिए अंग्रेज़ी ज़बान में पाए जाने वाले उलूम फ़ुनून को आम हिंदुस्तानियों तक पहुंचाना था। सर सैयद का तबादला गाज़ीपुर से अलीगढ़ हुआ तो सोसाइटी का दफ्तर भी अलीगढ़ मुंतकिल हो गया। इस सोसाइटी ने आम हिंदुस्तानियों के फलाह बहबूद के लिए कई अहम इकदाम इकदाम किए इकदाम किए जिनमें सबसे अहम कदम अलीगढ़ इंस्टीट्यूट गज़ट का जारी किया जाना था। इस अखबार का शुमार उस ज़माने के बेहतरीन अखबारों में किया जाता था। हमने वैसे ही जाना पड़ा, लेकिन डबल दो नुक्ते हैं, ते अलिफ ज़बर ता, जाता था, ठीक है। तो बाकी हम नेक्स्ट वीडियो में, तो आज इतना ही दोस्तों, ठीक है ना। चलिए खुदा हाफिज़, और ये मैसेज सुन लीजिए।
उम्मीद है गाइस ये वीडियो आपको पसंद आई हो, और अगर पसंद आई तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और उन सभी तक पहुंचाइए हमारी वीडियोस को जिनके बारे में आपको लगता है कि उनको ये वीडियोस देखनी चाहिए। चलिए फिर मिलते हैं आपसे, हमारी होगी नेक्स्ट किसी वीडियो के साथ मुलाकात। तब तक खुश रहें, आबाद रहें, बाय बाय, टेक केयर।